स्ट्रेचर को धकेलते हुए वे बड़ी तेज़ी से अस्पताल के गलियारे से ले जा रहे थे। स्ट्रेचर के पीछे घर के सदस्यों, मित्रों, परिजनों और पड़ोसियों का एक काफिला सा था। सभी के चेहरों पर अकुलाहट थी। अकुलाहट मतलब बेचैनी, परेशानी। त्वरा से नर्सों ने स्ट्रेचर को ऑपरेशन थिएटर के भीतर धकेला और दरवाज़ा बंद हो गया। सभी बाहर रुके खड़े थे। अमरनाथ के परिवार के लोग परेशान थे। उनका बेटा अनिल बेंच पर मुँह नीचा किए बैठ गया था। धीरज रखो, चोपड़ा ने उसके कंधे थपथपाए थे। उम्मीद बहुत कम है। डॉक्टर ने कोई आश्वासन नहीं दिया है। पर हुआ कैसे? दुर्घटना हाईवे पर हुई थी। हम तो दोपहर से ही इंतज़ार कर रहे थे। दोबारा बाबूजी ने मोबाइल पर बताया कि वे सुबह नहीं निकल सके, इसलिए शाम तक ही पहुँचेंगे। नौ बजे तक वे नहीं पहुँचे तो सब चिंतित हुए। मोबाइल की घंटी बज रही थी, पर कोई उठा नहीं रहा था। रास्ते में रुकना तो उन्हें था ही नहीं। अगर रुकते भी तो फ़ोन पर बता सकते थे। आसपास कई जगह फ़ोन किया, लेकिन कुछ पता नहीं चला। रात के एक बजे हम पुलिस स्टेशन पहुँचे। पुलिस से मदद मांगी। सुबह पाँच बजे फ़ोन आया था। उन्होंने बताया कि इस नंबर की गाड़ी अलवर के रास्ते में दुर्घटनाग्रस्त हुई थी। दुर्घटना स्थल पर भयावह दृश्य था। किसी के बचने की उम्मीद नहीं थी। अनिल धीरज को साथ लेकर गया था। भगवान मन में चिंता थी। अपने अपनी बात कह रहे थे। अमरनाथ जैसा इंसान, उनके साथ भी यही होना था। ट्रक वाला ज़रूर पिया होगा, परंतु सबूत कोई नहीं था। वो तो रुका ही नहीं वहाँ, टक्कर मारकर निकल गया। इंसानियत का भी सबूत दिया होता तो ड्राइवर भी बच जाता। अधिक रक्तस्राव से उसकी मृत्यु हुई। दस साल से इस परिवार के साथ था। दस पंद्रह मिनट का समय भी मुश्किल से गुजर रहा था। अनिल से बताया था तो सबके चेहरे पूछ गए थे, ये कैसे हो सकता है? बच गया इसलिए हैरान हो क्या? मुझे अभी मरना ही नहीं था, इसलिए बच गया। वे हंसे थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि उनसे बात कैसे की जाए। सब चुप थे।
अमरनाथ अपनी रो में कह रहे थे, भाग्यशाली हूँ, इसलिए बच गया। मुझे ड्राइवर का दुख है। अगर मैं उस वक्त बेहोश न हुआ होता तो उसे बचा लेता, कभी भी मरने न देता। सब चुप उनकी बात सुन रहे थे। उनकी तरफ़ देखकर अमरनाथ ने पूछा था, कुछ समस्या? मुझसे कुछ छिपा रहे हो तुम? क्या हुआ? अनिल ने डॉक्टर की तरफ़ देखकर कहा था, आप ही बता दीजिए डॉक्टर। डॉक्टर ने अपने को समेटते हुए सा कहा था, अमरनाथ जी, ऐसी दुर्घटना में आप बच गए हैं, ये एक चमत्कार है। अब आप ठीक भी हो जाएँगे, लेकिन डॉक्टर अटका था, हिम्मत जुटाकर कह दिया था, देखिए, आपकी टांग बुरी तरह से कुचली गई है। बिना देखभाल के चार घंटे आप वहाँ पड़े रहे, उनमें जहर फैल गया है, इसलिए वो रुका था। आपकी टांग काटनी पड़ेगी, नहीं तो शरीर में जहर फैलने का अंदेशा है। अमरनाथ ने अपने परिवार के लोगों की तरफ़ देखा था, फिर डॉक्टर की तरफ़ देखा था और हंसे थे। टांग ही काटनी है तो काट दो। साठ साल तक इन टांगों के साथ जिया हूँ, खूब घुमकड़ी की है मैंने। घुमक्कड़ी मतलब घूमना फिरना। देश में, विदेशों में, पहाड़ों पर, समुद्र के किनारे, रेगिस्तान में, पठारों में, सभी जगह घूमता रहा हूँ। जीने के लिए सिर्फ़ टांगे थोड़ी ही है, मेरे हाथ है, देखो। उन्होंने दोनों हाथ ऊपर उठाए थे। मेरा बाकी शरीर है। वे खुलकर हंसे थे। डॉक्टर ने चैन की सांस ली थी। अनिल बढ़कर पिता के गले लग गया था। बाबूजी बाबूजी। अरे, इसमें ऐसा क्या है? मेरा जीवन इस तीन फीट की टांग से तो बड़ा ही होगा ना, फिर क्या है? अमरनाथ की टांग कट गई थी। वे घर गए थे। एक स्वचलित व्हीलचेयर उनके लिए आ गई थी, जिस पर बैठकर वे घर भर में घूमते थे। अमरनाथ के कहने पर घर में कैनवास, रंग, ब्रश और ईजल सब सामान आ गया था। उन्होंने ईजल पर कैनवास लगाया था।
ईजल मतलब चित्रफलक।
वे हँसते हुए कहते, देखो, वर्षों तक मैं चित्रकार बनने और चित्र बनाने की सोचता रहा, पर मुझे फुर्सत ही नहीं मिली। मैंने विश्व भर में कला दीर्घाओं में विश्व के बड़े बड़े चित्रकारों के चित्र देखे हैं और सराहे हैं, पर जब भी मैं उन्हें देखता तो उन चित्रों में मैं अपने रंगों के लगाए जाने की कल्पना करता था। फिर सारा परिदृश्य ही बदल जाता था।
इन मानव आकृतियों के चित्रों में मूर्ति शिल्प का समन्वय था। स्त्री रंगों के बिना जहाँ उन्होंने रेखाओं से आकृतियाँ बनाई थी, वहाँ उनमें मांस, मज्जा और अस्थियाँ तक को देखा जा सकता था। रेखाओं वाले चित्रों में एक प्रवाह, ऊर्जा, उमंग और चुस्ती फुर्ती थी। लगता था ये आकृतियाँ अभी संवाद करेंगी, हाथ पकड़कर साथ हो लेंगी। इतनी जीवंतता, रंग रेखाओं से उनका प्यार उनकी हर सांस से निस्तृत होता था, जो उनके चित्रों को सजीव कर देता।
निसृत होता मतलब उद्गम होता, उत्पन्न होता।
लगता था वे हर दृश्य, परिदृश्य, स्थिति और व्यक्ति के रंगों और रेखा में ढाल देंगे। अमरनाथ घर के भीतर कैनवास पर फूलों, पत्तों, झरने और हरियाली के चित्र बनाते। वही घर के बाहर की जितनी खुली ज़मीन थी, माली के साथ उन्होंने उस ज़मीन को तैयार करवाया था। सामने की ज़मीन में बगीचा बनाया था, जिसमें रंग बिरंगे मौसम के फूल क्यारियों में लगाए थे। उन्होंने ऋतुओं के क्रम से फूलों के पौधे लगवाए थे। गर्मी के बाद बरसात और बरसात के बाद सर्दी के पौधों में फूल खिलते। घर के पीछे की ज़मीन में उन्होंने फलों के पेड़ लगा दिए थे। घर की चार दीवारी के साथ फूलों और फलों की बेलें चढ़ा दी थी। घर और बाहर के लोग आश्चर्य से उनकी ओर देखते। वे हँसते, मैं जीवन का व्याकरण बना रहा हूँ। जीवन के अछूते सच के शिखर पर चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ लगा रहा हूँ, कहकर हंसने लगते। डॉक्टर ने खून की फिर से जाँच करवाई थी। खून की जाँच की रिपोर्ट आई तो वो परेशान हो गया था। घर के लोग चिंतित थे, अब क्या हो गया? डॉक्टर ने बताया था, बीमारी फिर से पसर रही है। उनकी दाई बाह में खून की गर्दिश बंद हो गई थी। धीरे धीरे बाह हिलाना भी मुश्किल हो गई। बाह निर्जीव होकर काट सी हो गई थी। बहुत सारी दवाइयाँ दी जा रही थी। घर पर ही नर्स रख ली थी। घर का कोई न कोई सदस्य भी आसपास ही रहता। डॉक्टर ने बताया, जहर फैल गया है, अब और रुका नहीं जा सकता। पहले से भी ज़्यादा भयावह स्थिति, बाह काटनी पड़ेगी। घर के लोग सन्न थे, लेकिन फैसला तो बाबूजी को ही लेना था।
वे वैसी हँसी हंसे थे। आखिर मैं बाहर तो नहीं हूँ ना? सप्ताह भर बाद अमरनाथ अस्पताल से लौट आए थे। उनकी दाई बाह काट दी गई थी। उन्होंने जल्दी ही बाएँ हाथ से अपना काम करना सीख लिया था। धीरे धीरे वे अपने सारे काम खुद ही करने लगे थे। उनके लिए खुले कमीज सिलवाए गए थे। वे पहले की ही तरह सामान्य लग रहे थे। अमरनाथ ने कहा था, कल से मैं शास्त्रीय संगीत सीखना शुरू करूँगा। शास्त्री जी को सूचित कर दो कि वे कल से आ जाएँ। बचपन में मैंने सीखना शुरू किया था, पर कहीं सीखा था, बीच में ही छोड़ना पड़ा था। शास्त्री जी आ गए थे। अमरनाथ ने शास्त्रीय गायन सीखना शुरू कर दिया। सुबह का समय उनके रियाज का समय था। दिन में शास्त्री जी आते थे, शाम को फिर अभ्यास करते। पहले रंग और रेखाएँ थीं, अब स्वर लहरियाँ थीं। स्वर साधना में वे ध्वनियों का आह्वान करते। कभी ध्रुपद की गायकी की खुली खेलते अवतारित होते। शास्त्री जी कभी कभार ख्याल में तान आलापते तो कभी ठुमरी के उनके शब्दों के भाव स्वरों में बंटकर मन प्राण तक पहुँच जाते। जहाँ लौकिक और अलौकिक, भौतिक और आत्मिक तथा स्थूल और सूक्ष्म की सारी सीमाएँ टूट गई थी। मानो स्वर जीवन का एक नया बोध, एक नया अर्थ उद्घाटित कर रहे हो। इस सब के साथ भी अमरनाथ की डॉक्टरी जाँच अपने निश्चित समय पर होती थी। वे फिर बीमार पड़े, वही तेज बुखार। डॉक्टर के चेहरे पर वही चिंता। घर के लोग दुख से व्याकुल। अब क्या होगा डॉक्टर? उन्हें अस्पताल ले जाया गया। वे सप्ताह भर बाद लौट आए थे। उनकी आवाज़ जा चुकी थी, पर उनकी आँखें हंस रही थी। वैसी ही हँसी जैसे कह रही हो, देखो मैं जीवित हूँ, मुझे चुनौती मत दो। जीवनानुभव और कला के अनुभव की एकात्मता का खौलता सच। उनके कहने पर शास्त्रीय संगीतज्ञों के कैसेट और डिस्क, उनका म्यूज़िक सिस्टम उनके कमरे में साइन बोर्ड पर रख दिया गया। उनके कमरे की सज्जा नए सिरे से उनकी सुविधानुसार कर दी गई। उन्होंने इशारों से बताया था, मैंने संगीत सीखा, पर सुना तो था ही नहीं। मेरी साधना अधूरी रही। जिन्होंने अपनी साधना पूरी की, उनकी सिद्धि का लाभ तो ले सकता हूँ।
उनकी दिनचर्या बदल गई थी। वे मुस्कुराते, इशारों में जैसे कहते हो, मैं आनंद में हूँ। वे सुबह उठते, अपनी व्हीलचेयर पर बाहर खुले में बगीचे में बैठ जाते। पक्षियों का कलरव सुनते, सूखे पत्तों के झरने की आवाज़, कलियों के चटखने की आवाज़ उन्हें सुनाई देती। उन्हें ओस की टिप टिप पत्तियों के खुलने की, धीमी हवा के सरसराने की सूक्ष्म ध्वनियाँ बहुत स्पष्ट सुनाई पड़ने लगी थी। उनके चेहरे पर एक उजास दीपता था। आँखें बंद करके कजरी की तान सुनते। दिन में वे अपनी रुचि और समय की अनुकूलता से शास्त्रीय गायन की सीडी सुनते। घर के लोग चाहते थे, जैसे भी हो, वे जो चाहते हो करें। वे उन्हें इतनी खुशी तो दे ही सकते थे। इस समय अल्बेर कामू का कलीगुला नाटक उनके भीतर मंचित होता है। ईश्वर क्रूर रोमन शहंशाह कलीगुला बन गया है। अपनी इच्छा से वो मेरे अंगों को कटवाता जा रहा है। जैसे जैसे उसे ज़रूरत पड़ती है, उसी क्रम से वो एक एक अंग भंग कर मुझे मरवा रहा है। मुझे कलीगुला के विरुद्ध एक शांत संघर्ष करना है, क्योंकि मैं जानता हूँ जीवन का विकास पुरुषार्थ में है, आत्महीनता में नहीं। वे सोचते, सारे गत्यावरोध समाप्त हो, निर्बंध हूँ मैं। जीवन का हर पल, हर वस्तु, हर स्थिति अद्वितीय हो। मेरी अपराजेय आस्था जीवन के अंतिम साक्ष्य में मुझे निर्भय कर दे।